पहले पैर छूकर आशीर्वाद लिया और उसके बाद पांच गोलियां दागा और मौत के घाट उतार दिया। दरअसल आपको बता दें कि बिहार के वैशाली में lalganj थाना क्षेत्र के पंचदमनिया गांव में अपने दरवाजे पर बैठे भीम आर्मी के दलित नेता rakesh paswan की बाइक सवार अपराधियों ने गोली मारकर हत्या कर दी। हत्या की सूचना मिलते ही उनके घर पर लोगों की भीड़ जुट गई। lalganj समेत आसपास के कई थानों की पुलिस भी मौके पर पहुंच गई। rakesh paswan दलित सेना के राष्ट्रीय सचिव थे। उन्होंने lalganj में पिछली बार विधानसभा चुनाव भी लड़ा था। जानकारी के अनुसार lalganj के पंचदमनिया गांव के निवासी कमलेश्वर पासवान के पुत्र rakesh paswan गुरुवार की शाम अपने दरवाजे पर बैठे हुए थे। तभी lalganj की ओर से दो बाइक पर सवार चार अपराधी वहां पहुंचते हैं। एक अपराधी ने rakesh paswan को प्रणाम किया और दूसरा अपराधी ने अंधाधुंध फायरिंग कर दी, पांच गोली दागी, जिसके बाद rakesh paswan की मौके पर ही मौत हो गई। हालांकि लोग उन्हें अस्पताल ले गए, जहां मृत घोषित कर दिया गया। बताया जा रहा है कि अपराधियों की चार गोलियां rakesh paswan को लगी। गोली की आवाज सुनकर उनके बड़े भाई मुकेश पासवान और अन्य परिजन दौड़े भागे आए तो अपराधियों ने उन पर भी फायरिंग कर दी, लेकिन वो बाल बाल बच गए। गोली मारने के बाद सभी अपराधी फायरिंग करते हुए वहां से भाग निकले। rakesh paswan को आनन फानन में lalganj के एक नर्सिंग होम ले जाया गया, जहां डॉक्टरों ने मृत घोषित कर दिया। देखिए, rakesh paswan दलित सेना के राष्ट्रीय सचिव थे और साथ ही साथ ramvilashpaswan की लोजपा के साथ वो काम भी कर रहे थे पहले, और आज की तारीख में वो princeraj paswan हो या फिर पशुपति कुमार पारस, उनके बेहद करीबी नेताओं में से एक थे। बीस का चुनाव भी वो लड़े थे, लेकिन कल चार अपराधी आते हैं, पहले पैर छूकर आशीर्वाद लेते हैं और फिर दनादन पांच गोली मारते हैं और मौत के घाट उतार देते हैं, जिसके बाद लोगों में आक्रोश भी देखने को मिल रहा है। तमाम जो लोग हैं वो आक्रोशित हैं। सदर अस्पताल के हेडक्वार्टर डीएसपी देवेश कुमार व नगर थाना की पुलिस पहुंची। हालांकि परिजन बिना पोस्टमार्टम कराए ही शव को गांव लेकर चले गए। गांव पर शव पहुंचते ही लोगों का हुजूम उमड़ पड़ा। इसके बाद लोगों में जबरदस्त आक्रोश व्याप्त है। बताया जा रहा है कि पुलिस घटनास्थल से पंद्रह खोखे बरामद किए हैं। पुलिस मामले की जांच कर रही है, लेकिन लोगों में गुस्सा भी साफ तौर पे देखने को मिल रहा है, क्योंकि बिहार में अपराधियों का मनोबल भी बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है। ऐसे में भाजपा लगातार मांग कर रही है कि बिहार में योगी मॉडल हो, जहां अपराधियों का इनकाउंटर होता है। अगर अपराधी नहीं मानते हैं तो उनके लिए दूसरा रास्ता भी चुना जाना चाहिए, ताकि उनको रास्ते पर ले जा सके। जिस प्रकार से उत्तर प्रदेश में अपराधियों को, माफियाओं को, डॉन को इनकाउंटर किया जा रहा है, ऐसे अगर बिहार में दो चार हो जाएंगे तो फिर सभी लोग अपने तरीके पर आ जाएंगे। और देखिए, आए दिन इस तरह की घटना सामने आती रहती है। कभी बंदूक के नोक पर डकैती कर लिया जाता है, तो कभी लूट लिया जाता है, तो कभी किसी को मौत के घाट उतार दिया जाता है। भीम आर्मी नेता rakesh paswan जो lalganj से थे, उनको दिन दहाड़े कह सकते हैं कि चार अपराधी आते हैं और गोलियों से भूंज कर चले जाते हैं।